Hello viewers, welcome back to my channel Commerce Group. So today my topic is e-commerce. So आज हम Ecommerce के बारे में पढ़ने वाले हैं। कॉमर्स तो हमने बहुत पढ़ लिया, बट Ecommerce भी एक कंसेप्ट है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो, चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। कॉमर्स मीन्स क्या होता है? Normal means buying and selling of goods and services. Services को बाय और करना और आगे सेल आउट करना, ठीक है। बट जब इसके आगे ई लग जाता है तो वो इंटरनेट से कनेक्ट हो जाता है। Means buying and selling of goods और सर्विसेज अक्रॉस द इंटरनेट, ठीक है। जब हम इंटरनेट की हेल्प से गुड्स और सर्विसेज को प्रोवाइड करवाते हैं तो वो Ecommerce होता है। फॉर एग्जांपल फ्लिपकार्ट है जैसे, वो Ecommerce ही कर रहा है क्योंकि इंटरनेट की हेल्प से लोग क्या कर रहे हैं, चीज़ें परचेज कर रहे हैं और उसको आगे सेल भी कर सकते हैं हम। सेल के लिए मैं आपको बता देती हूँ, ओ एल एक्स ऐप है, वो आगे सेल के लिए हेल्प करती है। सो Ecommerce में क्या इंटरनेट की हेल्प ली जाती है। अब रीजंस क्या है, इसको क्यों यूज़ किया जा रहा है, इसकी जो रीच है Ecommerce की डे बाय डे इंक्रीज क्यों हो रही है। सो इसका फर्स्ट ऑफ ऑल रीजन है ग्लोबल रीच। फॉर एग्जाम्पल कोई शॉप किसी मार्केट में है, ठीक है, अगर कोई शॉप फॉर एग्जाम्पल दिल्ली में कोई शॉप है तो वो सिर्फ वहाँ से दिल्ली के लोग ही ले पाएँगे। बट अगर वो Ecommerce से अपनी चीज़ों को परचेज या सेल कर रहे हैं, आगे बेच रहे हैं, तो उससे क्या ग्लोबल रीच हो सकता है। एक कंट्री से दूसरी कंट्री से भी ले सकता है, ठीक है, इंटरनेशनल चीज़ें भी हो सकती हैं, या फिर विद इन अ कंट्री के किसी भी बॉर्डर क्रॉस बॉर्डर करके किसी भी चीज़ को मंगवाया जा सकता है। Second one, twenty four into seven available. जो Ecommerce की सर्विस है वो कभी भी ऐसी नहीं है कि जैसे शॉप का टाइम होता है नाइन टू फाइव या कुछ भी, इसमें क्या है ट्वेंटी फोर इंटू आप जब मर्जी नाइट डे जब मर्जी ले सकते हो, जब मर्जी अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। Next one is cost saving. Ecommerce क्या है? कॉस्ट सेविंग है। कॉस्ट सेविंग कैसे है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो जैसे ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट कम हो जाती है, एक जगह से दूसरी जगह पे सामान लाना पड़ता है पहले, फिर उसको आगे बेचा जाता है, तो वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हो जाती है। दूसरा क्या है, वेयर हाउस का रेंट कम हो जाता है। पहले क्या था, लोग चीज़ें बल्क में लाते थे, उसे गोडाउन में क्या था इन्वेंट्री के तौर पे रखते थे, बट वो इन्वेंट्री कॉस्ट या फिर वेयर हाउस की कॉस्ट भी कट हो गई है। तो इस तरह से कॉस्ट सेविंग भी है। चाहे मैं टाइम की बात करूँ, टाइम सेविंग भी है। क्विकली ऑर्डर प्लेस हो जाता है और quickly within four to five days हमें वो डिलीवरी उसकी मिल जाती है। Next one is customized. Customize क्या होता है कि अगर हम कुछ परचेज कर भी रहे हैं, कस्टमाइज का मतलब ये होता है कि कस्टमर के पास बहुत ही ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल होती है, ठीक है। वो दुनिया के किसी भी कोने से एक प्रोडक्ट को दूसरी साइड पे भी कंपेयर कर सकता है। कहीं पे उसको सौ की मिल रही है, कहीं पे उसे अस्सी की मिल रही है, वो वहाँ पे फिफ्टी की भी ले रहा है। तो कस्टमाइज है, वो अपनी मर्जी से जैसा चाहता है वो चीज़ को परचेज कर सकता है, ठीक है।
Next one is application of e commerce e commerce की एप्लीकेशन कहाँ कहाँ यूज़ हो सकती है? सो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल है ई बैंकिंग बैंकिंग में क्या है? इंटरनेट की आजकल आपको पता ही है ई बैंकिंग स्टार्ट हो गई है, सारी ट्रांजेक्शन है जो हम घर बैठे ही कर सकते हैं, अपनी स्टेटमेंट ले सकते हैं, क्रेडिट, डेबिट कुछ भी कर सकते हैं। सो बैंकिंग में इसका स्कोप बहुत ही ज़्यादा है। Next one is e training जैसे कि कोई भी पर्सन है जो ट्रेनिंग लेता है, पहले क्या करना पड़ता था, उस प्लेस पे ट्रेनिंग लेने के लिए जाना पड़ता था, ठीक है? अब क्या ट्रेनिंग जो है इंटरनेट की हेल्प से होती है या हम बोल सकते हैं कि ट्रेनिंग कैसे दी जा सकती है? वीडियो कॉल हो रही है आजकल, इंटरनेट की हेल्प से हो रही है। तो ट्रेनिंग में क्या है, एक कंट्री में बैठ के दूसरी कंट्री से भी हम ट्रेन, अपनी ट्रेनिंग ले सकते हैं, चाहे वो स्टडी में है, चाहे वो किसी स्पेसिफिक स्किल की बात मैं करूँ, ठीक है? Next one is e learning e learning में क्या है, अब आपने देखा बैजूस ऐप है या फिर इसके अलावा काफ़ी है अन अकेडमी ऐप है, उससे हम लर्निंग लर्निंग कर सकते हैं घर बैठे ही अपने अपनी जो स्टडी है, जब अपनी क्वालिफिकेशन को कंप्लीट कर सकते हैं, कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, तो इसमें भी इंटरनेट का काफ़ी then है। Next one is e recruitment e recruitment क्या है, काफ़ी ऐसी साइट्स हैं, चाहे नौकरी डॉट कॉम लगा लो, इंडीड लगा लो, अपना ऐप लगा लो, जहाँ पे हम क्या है घर बैठे ही इंटरनेट की हेल्प से रिक्रूटमेंट देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे वैकेंसी खाली है, फिर वहाँ पे हम फॉर्म वगैरह फिल करते हैं। सो कई बार हमारी इंटरनेट पे ही हमारी जो है इंटरव्यू भी हो जाती है, सो उसमें भी ये काफ़ी हेल्पफुल है। Next one is e publishing पहले क्या होता था, अगर कोई न्यूज़ वगैरह छापनी होती थी या प्रिंट करनी होती थी वो न्यूज़पेपर में ही आती थी, बट अब क्या है, इंटरनेट की हेल्प से गूगल पे हम कुछ भी पब्लिश करवा सकते हैं, चाहे वो किसी का आ, हम बोल सकते हैं स्टोरी है, किसी का कुछ आर्टिकल है, ठीक है, वो क्या है ई पब्लिश हो जाता है। हेल्थ केयर हेल्थ केयर में भी काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है इसने Ecommerce ने, क्योंकि क्या है कुछ ऐसी डिजीज़ होते हैं जिनकी हम इंडिया में उसका हम बोल सकते हैं कि इलाज नहीं अभी अवेलेबल है। तो हेल्थ केयर में क्या है, हम इंटरनेट की हेल्प से अपनी रिपोर्ट्स को है जो फॉरेन में भी भेज सकते हैं, जहाँ से हमें अच्छा अच्छा हेल्थ केयर मिल सकता है, ठीक है, ट्रीटमेंट मिल सकता है। सो हेल्थ केयर में भी काफ़ी इंटरनेट का है। कुछ ऐसे हमारे पास इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं जो इंटरनेट की हेल्प से चल रहे हैं, चाहे वो स्कैनिंग मशीन है उसमें भी हेल्पफुल है। Next one is retailing machines. Seventh is retailing. Retailing में क्या होता है कि अगर आप आ, कुछ भी आगे सेल आउट करना चाहते हैं, रिटेलिंग में भी ऐसा ही हेल्पफुल है कि हमें डायरेक्ट है जो मिल जाता है, हम कुछ प्रोडक्ट लेना चाहते हैं वो हम रिटेल बेस पे डायरेक्टली इंटरनेट की हेल्प से ले सकते हैं, हमें बीच में ब्रोकर नहीं लेना पड़ता, हम डायरेक्ट ही शॉप से ले सकते हैं। डायरेक्ट जो इसका मैन्युफैक्चरर है, उससे हम रिटेल प्राइस पे अपना प्रोडक्ट है जो परचेज कर सकते हैं। ऑक्शन अब पहले ऑक्शन होती थी, वहाँ पे बैठते थे, तब किसी चीज़ की डिमांड की जाती थी, ऑक्शन किया जाता था, प्राइस बताया जाता था। बट आजकल क्या इंटरनेट की हेल्प से ऑक्शन भी की जा सकती है कि इतना इतना इसका 800 प्राइस है, कौन कौन लेगा, ठीक है। तो उस अकॉर्डिंग ऑक्शन भी की जाती है। ओएलएक्स पे भी एक तरह का ओएलएक्स पे भी ऑक्शन का आ, हम बोल सकते हैं यूज़ होता है। ऑनलाइन इंश्योरेंस, इंश्योरेंस सेक्टर में भी जो Ecommerce ने काफ़ी कंट्रीब्यूशन किया है, क्योंकि घर बैठे ही बंदा जो है अपने फॉर्म फिल कर देता है और इंश्योरेंस के डॉक्यूमेंट रिसीव कर लेता है। E searching, e searching Google सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ई सर्चिंग का, कुछ भी सर्च कर सकते हो इंटरनेट की हेल्प से। डिजिटल मंडी, मंडी किसी भी चीज़ की लगा सकते हो आप, जैसे कि वेजिटेबल्स की होगी है, फ्रूट्स की होगी है, काफ़ी चीज़ें मंडी में लगती हैं। अब ये क्या है, डिजिटल मंडी स्टार्ट हो गई है कि डिजिटल वेस में इंटरनेट की हेल्प से ही मंडी है जो लगाई जाती है और उसके उस पर प्राइस बताए जाते हैं और जो है बायर है वो परचेज करते हैं। तो ये सारा एक Ecommerce का एक टॉपिक था जो मैंने छोटे वे में आपको इजी वे में समझाने की कोशिश की है। I hope जिसी तरह से आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा हो आप उसको मोल्ड कर सकते हो। मेन पॉइंट्स इसके यही रहेंगे, एप्लीकेशंस हो सकती हैं इसकी, इसका स्कोप भी सेम ही रहेगा। इसमें आप इसके बेनिफिट्स भी लिख सकते हो या फिर इसके फीचर्स भी लिख सकते हो, रीजंस भी लिख सकते हो। मतलब क्वेश्चन होगा इसके अंदर ही, आप इसको किसी भी स्ट्रक्चर में इसको अपना कंट्रीब्यूट करके लिख सकते हो, कुछ भी किसी भी वे में। तो I hope it's very helpful for you. Thank you for watching my video. Till then do like, share, subscribe my channel. Bye bye, take care.